तो हे क्या हाल चाल है गाइस, मैं हूं Rahul Mevada, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल में। गाइस पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से आप जो अपनी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं वीडियो की। इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपना लोगो बना सकते हैं। बहुत सारी जगह ऐसी होती है कि आप अपना लोगो यूज करना चाहते हैं पर आपके पास लोगो है ही नहीं, तो आप कैसे यूज करेंगे। तो गाइस इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना simple logo बना सकते हैं, वो भी बहुत ही फास्ट और बहुत ही ईजिली। तो इस वाली वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए भाई चलते हैं premiere pro के अंदर और देखते हैं कि किस तरीके से हम एकदम आसान लोगो बना सकते हैं। तो गाइज हम premiere pro के अंदर आ चुके हैं, हमने यहाँ पर अपना लोगो भी इंपोर्ट कर लिया है। तो गाइज सबसे पहले आपको यूट्यूब के अंदर आ जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पर लिख देना है एम्प्टी लोगो वीडियो। इतना लिख के आप सर्च कर दीजिए तो यहाँ पर आपको क्या है कि कुछ ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जहाँ पर आप अपना लोगो प्लेस करके अपना जो लोगो है वो क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। जो एनिमेशन होता है वो एकदम पहले से मिल जाएगा आपको। तो बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वाला जो लोगो है इसको एक बार ओपन करके देख लेते हैं। तो इधर आप अपना लोगो डाल सकते हैं, मतलब ऐसे बहुत सारे एनिमेशन आपको मिल जाएंगे। नंबर टू पे क्या है इसके अंदर, ऐसे ओपन होगा, फिर यहाँ पर आप अपना लोगो डाल सकते हैं बीच के अंदर। तो ये वाली वीडियो हम डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको ये वाला लिंक कॉपी करना है और इधर कोई भी के अंदर जाके वाई टू मेट आपको सर्च करना है, Y two mate dot com, वहाँ पर चले जाइए, पेस्ट कीजिए और यहाँ से वीडियो में आप डाउनलोड कर लीजिए। तो इधर आपको डाउनलोड कर लेना है, स्टार्ट डाउनलोड। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है इसको premiere pro के अंदर ले लेना है हमको इस टाइप से, कीप एग्जिटिंग सेटिंग, और इधर इसको फुल स्केल पे कर देना है। अभी आपको जो वाला लोगो यूज़ करना है वो आप कर सकते हैं। तो अभी हम ये फाइव नंबर वाला यूज़ करते हैं, तो इसको यहाँ से कट कर देते हैं और बाकी का डिलीट कर देते हैं। तो फाइव वाला लोगो कुछ इस टाइप का है, ऐसे आपको देखने को मिल जाएंगे। इधर ब्लास्ट होगा पार्टिकल का, फिर ये अपना logo reveal होगा और यहाँ अपना लोगो चला जाएगा। अभी हम अपना लोगो हमको टाइमलाइन पे इंपोर्ट करना है, बहुत एकदम इजी है, आप आराम से कर लेंगे। तो जैसे यहाँ पर पार्टिकल का ब्लास्ट होता है वहाँ से आपको अपने लोगो को इंपोर्ट कराना है। तो यहाँ पर हम अपना लोगो ले लेंगे, फिर हम जाएंगे भाई इफेक्ट कंट्रोलर के अंदर, यहाँ पर अपना लोगो स्मॉल कर दीजिए, एकदम ज़ीरो कर दीजिए, और जहाँ तक आपको रखना है, जैसे कि ये ब्लास्ट ख़त्म होता है यहाँ तक हमको रखना है, तो यहाँ पर आके इसको स्केल अप कर दीजिए, आपको जितना करना है इतना। तो इतना मैंने स्केल अप कर दिया, कुछ इस टाइप से हो रहा है, तो मतलब एकदम स्मूथली नहीं आ रहा है ये लोगो, ठीक है। तो अभी हमको क्या करना है, पहले तो इसको यहाँ पर थोड़ा सा ये डिसॉल्व ट्रांजिशन डालते हैं ताकि ये एकदम से ना आ जाए।
ठीक है, कुछ इस टाइप से ये अभी आ रहा है, पर इसको थोड़ा सा स्मूथ करने के लिए स्केल के बाजू में ये जो आपको एरो दिख रहा है उसको ओपन कर लीजिए। फिर यहाँ से इसको थोड़ा सा एनिमेट करता है। तो इसके लिए हमको करना है कुछ इस टाइप से आपको ग्राफ बना देना है खींच के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का ग्राफ आपको देखने को मिल रहा है। तो अब ये क्या होगा, तो इस टाइप से आपका logo reveal हो जाएगा। अभी हमको टेक्स्ट भी ऐड करनी है तो हम कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट किधर आ गई, हाँ ये टेक्स्ट आ चुकी है। टेक्स्ट को हम इधर नीचे ले लेते हैं और इसका जो कलर है, जो ये पार्टिकल का कलर है, उससे मैच करवा देता है। तो इधर आइए, फिर इसको यहाँ से ओपन कीजिए, फिर इसको कलर पिकर को सिलेक्ट कीजिए, फिर ये जो पार्टिकल का पिंक कलर है वो वाला सिलेक्ट कीजिए, थोड़ा सा हार्ड कर दीजिए इसको। ये सिलेक्ट हो चुका है। तो इसको हम कुछ नाम दे देते हैं, जैसे कि मेरा नाम ही लिख लेता हूँ। तो इस टाइप से मैंने नाम लिख दिया। फिर ये अपना logo हो चुका है। थोड़ा सा इसको कर सकते हैं एडजस्ट। हाँ, फिर यहाँ पर हम फ़ॉन्ट इसका चेंज कर सकते हैं जो भी हम रखना चाहते हैं। तो मैं ये वाला फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपको कलर कुछ और रखना है तो रख सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली ये सेट तो नहीं हो रहा, तो हम थोड़ा सा इसको ये वाला वाइट कलर दे देते हैं। ठीक है, तो नाम को भी हम इसको इसी तरीके से रिवील करते हैं। तो यहाँ पर आ जाइए और ये जो नाम है उसको इधर मोशन में जाइए, फिर स्केल को ऑन कीजिए, फिर इसको थोड़ा सा पीछे ले लीजिए। यहाँ पर आपको जीरो कर देना है। तो इस टाइप से कुछ एनिमेशन हो रहा है। तो इसको थोड़ा सा स्पीड अप कर देते हैं। इस टाइप का आपको ग्राफ क्रिएट कर देना है। ये देखिए, तो ये अपना logo अभी हो चुका है। और लास्ट में हमको क्या करना है, ये जो वाइट हो रहा है वहाँ से अपना logo भी वाइट कर देना है। तो इसके अंदर इजीली आप इफेक्ट में जाइए और वीडियो ट्रांजिशन, डिसॉल्व और डिप टू वाइट, तो दूसरे में भी कर दीजिए। तो गाइस इसी टाइप से आप अपना logo बना सकते हैं। अभी हमको क्या करना है कि इसके बैकग्राउंड में साउंड डालना है, तो कुछ भी साउंड हम ले सकते हैं। तो एक basic आप simple logo बना सकते हैं अगर आपने नया नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है या फिर आप कुछ भी videologo बनाना चाहते हैं। तो एक तो ये था, अभी इसके टेम्पलेट के अंदर देखते हैं और क्या logo है। छः नंबर का ये है, सात नंबर का ये है, आठ नंबर का ये है। तो ये भी हम बना के ट्राई करते हैं, आठ नंबर वाला। इसको यहाँ से कट कर लेते हैं। तो ये logo यहाँ से स्टार्ट हो सकता है। तो इसको यहाँ से ऐसे कॉपी करके ले लेते हैं, अल्टर होल्ड करके। पर अभी इसमें क्या है कि जो एनिमेशन है वो स्केल अप हो रहा है, तो हमको वो नहीं करना, वो हम निकाल देते हैं। एनिमेशन इसका निकाल देता है। ये जीरो हो चुका है तो इसको रीस्केल करता है।
इतना रखते हैं। और अभी आप देख सकते हैं कि जो बैकग्राउंड है उसमें टर्बुलेंस डिस्प्लेसमेंट हो रही है, तो अभी इस पर टर्बुलेंस वाला इफेक्ट डाल देते हैं। तो ये जो आप देख सकते हैं कि ये लाइन मुड़ी हुई है, तो कुछ इस टाइप का आपको लुक मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि लोगों के ऊपर इफेक्ट आ चुका है। तो इधर से आप अमाउंट सेट कर सकते हो। तो पहले हम कर देंगे इसको पचास, फिर बाद में हम कर देंगे इसको जीरो। तो कुछ इस टाइप से ये logo reveal हो जाएगा। थोड़ा सा तेज़ हो रहा है, स्लो करते हैं इसको, और ये डिसॉल्व है उसको भी थोड़ा कम कर देता है। ये आप देख सकते हैं कि लोगो भी मतलब फायर के हिसाब से मेल्ट हो रहा है और फिर रिवील हो रहा है टर्बुलेंस के बाद। टर्बुलेंस को आप थोड़ा और भी बढ़ा सकते हैं और एक और चीज़ कर सकते हो, आप इसको थोड़ा थोड़ा स्केल अप कर सकते हो। तो स्केल को ऑन कर लीजिए, फिर यहाँ पर लास्ट में आ जाइए जहाँ तक भी आपको लोगो रखना है। तो यहाँ से थोड़ी सी इसकी एक दो पॉइंट स्केल बढ़ा लीजिए। तो अभी ये ऐसा लगेगा कि धीरे धीरे बड़ा भी हो रहा है। तो कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। एक बार रेंडर करके देख लेता है। ये देखिए, तो बिल्कुल इसी तरीके से आ रहा है, जैसे आप देख सकते हैं कि फायर वाले जो इफेक्ट है इसी तरीके से। अभी हम इसके अंदर ऐड करेंगे साउंड। साउंड ऐड करने के लिए आप कोई भी लोगो का साउंड यूज़ कर सकते हो अगर वो कॉपीराइट फ्री है तो। तो एक बार देख लेते हैं लोगो साउंड। यूट्यूब में जाके आप सर्च कीजिए, आपको मिल जाएंगे भाई साउंड वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। ओके, इसको भी ले लेते हैं भाई अपने premiere के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस टाइप से logo reveal हो रहा है। तो इधर जो ब्लास्ट हो रहा है वहाँ पर कुछ और हम साउंड डाल सकते हैं, तो वो देख लेते हैं भाई साउंड इफेक्ट में। मिक्स किट में आपको मिल जाएगा। ये मिक्स किट वाली वेबसाइट बहुत ही सही है, वो मैं यूज़ करता हूँ कभी-कभी। तो इस वाले इफेक्ट को कहेंगे हम वुश।
Audio Jungle.
ये वाली पेड है इवेंटों की तरफ से, ये वाली आपको फ्री में मिल जाएगी। मेरे ख्याल से ये थोड़ी बहुत सेट हो जाएगी, तो इसको डाउनलोड कर लेते हैं। वैसे आप अच्छे से ढूंढिए, आपको बहुत अच्छी अच्छी मिल जाएगी, तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये थोड़ी सी स्लो है, इसको हम फास्ट कर देंगे, इसको स्ट्रेच करके ये वाला टूल यूज़ कर सकते हैं आप। ये यहाँ जहाँ पर आर आर प्रेस करके आप यूज़ कर सकते हो। तो ये अभी मतलब सही से, तो इसी टाइप से आप अपना लोगो बना सकते हैं। तो इधर आप हम इधर हम फायर वाली कुछ इफेक्ट डाल सकते हैं। तो एक बार देखते हैं कि मिक्स किट के अंदर कोई फायर वाली इफेक्ट है क्या।
ये वाली इफेक्ट सेट हो जाएगी मेरे ख्याल से। इसको डाउनलोड कर दे, ये सही है। और बैकग्राउंड में आपको कोई भी मतलब म्यूज़िक ऐड कर देना है अपने इंट्रो के हिसाब से। इस वाले में मैं अभी आपको नहीं दिखा रहा भाई, आप मतलब कहीं से भी सर्च करके लगा दीजिए, यूट्यूब में मिल जाएगा आपको। एक चीज़ ध्यान में रखना कि भाई कॉपीराइट नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसे यूज़ करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, यूट्यूब में अगर यूज़ कर रहे हो तो भाई चेक कर लीजिए कि कॉपीराइट फ्री है क्या, तो उतना चेक कर लेना, बाकी कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो। तो गाइस आशा करता हूँ कि आपको थोड़ा बहुत सीखने मिल चुका होगा। ये तो थी basic logo की बात। आगे हम बनाएंगे भाई और भी मस्त logo जो कि आफ्टर इफेक्ट में भी बनता है, premiere pro में भी प्रो लेवल के logo बनते हैं, तो वो भी हम बाद में देखेंगे। फिलहाल इस वाले वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज प्लीज़ यार कर दो यार, ठीक है। तो चलिए भाई, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।